जैहिन दोस्तों मैं निकेत कुमार इजीवे के योटूब चैनल पे आपका स्वागत करता हूँ कैसे हैं आप लोग उमीद करता हूँ बढ़िया होगे और सारे चीजे अच्छे चल लिए होगी अगर कुछ दिक्कते भी होगी तो आगया निवले टाइम में धीरे-धीरे सही हो जाएगी जैसा कि आपको पता है जिन भाईयों ने हमारे जो भी पिछली वीडियोज है उन्हों ने देखा है उन्हें बहुत अच्छे से पता है कि हमनेरी उन्हों का मैं गर्ली …… ...? तो चलिए आज का जो ख्तिर सेसे सान है हम लोग स्टार्ट करते है और देखते है लोन дальше कि उस अक्छर का चैन कीजिए जिसे नीचे दी गई अक्छर से रिंकला के अलिकति स्थानों पर क्रमा नुसार रखने से दी गई से रिंकला आपके सामने क्या है यह कि लेटर स्रीज दी हुई है और इसमें जो फिलिंग दा ब्लैंक का जो साइन है उसके प्लेस पे कौन कौन सा अल्फावेट आएगा उनको रखने से यह पूरा पूरा हो जाएगा यही पता रहे है तो जब भी इस टाइप का आप क्वेस्टन देखते हैं तो सबसे पहले जितना उस सीरीज में अल्फावेट लिखा हुए सब का नंबर जो है काउंट कर लें कि इतने अल्फावेट अब 18 को हम लोग क्या करेंगे कि या तो तीन पार्ट में या फिर छे पार्ट में डिवाइड कर लेंगे तो मैं क्या कर रहा हूं छे पार्ट में डिवाइड कर ले रहा हूं तो यहां से बना लिए एक यहां से बना लिए एक यहां से बना लिए एक यहां से तीन क्या बना तो यह चीज़े क्या हो जाती है बहुत असान हो जाती है जैसे आप देख रहे हैं कि आप यह बी वाला जो पैटर्न है आपको यहां पर भी दिख रहा है यह एक यहां से दिख रहा है मैं दिखा दे रहाऊ यह बी यहां पर यहां पर यहां पर यह दिख रहा है तो क्या देख रहे हैं आप यहां पर यहां पर agriculture the जाया है तो यहां पर भी क्या हो जायागा और यहां पर यह तो भी आलरी है और यह भी क्या होजागा मतलब दूसरा और रलास्ट वाला जो क्या ऐ भीouter होना चाहिए तो आपको देख रहा अपसार नमबर डी में यह चीज नहीं मिल रहा है, ठीक है, अब आप ये C D वाला पैटरन देखे, C D, C D, यहाँ पर देख रहा है, और आपको क्या देख रहा है, यहाँ पे उसके बाद फिर क्या भरा है डी डी बी डी डी बी डी कहां पर मिल लिए option नंबर ये option नंबर ही option नंबर ही अपना answer हो जाएगा ठीक है देखते है question number two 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 आपके सामने बड़ी है question number 3 यह करा कि उस समच्च का चेहन कीजी जिसमें संख्यां आपस में उसी तरह संब्दीत है जिस प्रकार संख्या नीचे दियेगैं आपस में संब्दीत हुआ, ढ़ी का यह आपके सामने मतलब 4 यहाँ पर किया है वैसे आगे दीदेखें सिंपल सा लोजिक है 21 से कितना गया है पांच लेकिन यहाँ पर कितना एड कर रहा है छे एड कर रहा है तो option नमठर ए इस लोजिक कि उस उत्तर आकिर्टी का चान करें जिसमें दे गई आकिर्टी अंतर नहीं थे अब पेस्ट है है कि यह फिगर दिया गया है और यह फिगर इन चारो options में से कौन से में present है यही हमें बताने है ठीक है आप इस टाइब के question में हम क्या करते हैं कि एक base figure पकड़ लेते हैं जैसे मैंने यह एक base figure यहां से पकड़ लिया ठीक है मैंने यह बस इतना एक base figure पकड़ा option number A में मैं ढूंड रहा हूं ढूंड़िए आप कहीं नहीं मिल ला option number B में आप देखिए क्या देख रहे हैं option number B में option number B में भी आपको यह चीज कहीं follow होता हुआ नजर आ नहीं जाए ठीक है option number B में क्या हो जाए यहां से जलत हो जाएगा वह वाला आप चेक किजिए अब आगे वाला पार्ट आप चेक कर रहें तो यहां से ऐसे भी मिल जा रहे है और फिर यह भी मिल जा रहे है तो कौन से option में है option number C और option number C भी अपना क्या हो जाएगा वह अंसर हो जाएगा ठीक है देखते क्वेस्टन number 4 question number 4 क्या कह रहे है question number 4 question number 4 बढ़िया सवाल है question video को आप pause किसी और कूछ से solve करने की कोसिज की लिए question number 4 क्या कह रहे है कि नीचे दो कथन दिए गया है उसके बाद में इस गर्स ए बी और जी दिए गया है कथन को सत्य मानते हुए वह चाहएगा समाने तब ग्यात सब्सक्राइब करना है कि दिए गए कथनों में से कौन सा निसकर्ष तरक संदत रूप से निकलता है जब भी आप statement कथन और निसकर्ष वाले conclusion वाले statement और conclusion वाले question देखे आपको उपर देखना ही नहीं कि क्या बोले सिंपल सा बस यहीं करके statement को यूज़ करके कुछ conclusion निकाला गया है और कौन सा निसकर्ष सही है यही हमें पताना होता है ठीक है अब आप statements को पढ़ यह statement क्या कह आ रहा है पहले वाले statement को आप पढ़। पहले वाले statement क्या कह रहा है कि कुछ कुछ वाला बोल रहा है यहां पर सम-kwadilaterals-a-squares था यही बोल रहा है समवाला तो समवाले में क्या होता है कि जो subject होता है वो 50 हो जाता है और जो object होता है वो भी क्या होजाता है यही होता है बैसे यहां पर कुछ वाला बोल तो चत्रवूज क्या हो जाएगा और वर्ग क्या हो जाएगा यह भी पचास है दूसरा पढ़ यह सभी वर्ग सम्म चत्रवूज है ठीक है all स्क्वेर्स रॉम्बस तो यहां पर सभी वर्ग वर्ग क्या हो जाएगा सम्चत्रबूज अब आप कंक्लूजन को पढ़िए दूसरी चीज़ आप क्या देख रहें कि दोनों जो स्टेट्मेंट्स है दोनों जो कतन है बोग्लिजन निगलेगा हमारा पोजेटीव ही निगलेगा अब पहला वाला पड़िए आपका क्या कर रहे है कि कोई भी चत्रबुज अधर कोई भी चत्रबुज साम्चत्रबुज नहीं है यहां पर एक चुड़ गया था नहीं है पॉजेटीव स्टेटमेंट है तो हमेशा पॉजेटीव वाला ही निकलेगा तो ये आपको निसकर्स कभी निकल सकता है इसके लिए ये क्या हो जाएगा तुसरा निसकर्स देखिए क्या करें कि वर्ग हैं तो सम faut संचत्रबूज क्या हो जाएगा सो हो जाएगा और वर्ग क्या हो जाएगा विप टींग других स्टेटमेंट को सम शु till मैंद कितना हैं पचास हैं इन दोनों का सम div प्रूज और अब काրेक हैं रिलेशन कसे यहाँ पर मिलले हैं तो आप क्या देख रहे हैं कि है संद्द रूंज कितना है पचास और वर्य तो यहां पर आपको संद्द्र मुई बुसरे персонette में क्या बनाना है सब्सक्रिकूकिसे रही है तो यह वाला कया हुजता जैका लिद के दुन तो यह वर्ग से वर्ग कैंसल हो जाएगा और चत्रभूज और सम्चत्रभूज यहां पर 50 है यहां पर 50 है अपने को 50 और 50 ही चाहिए मतलब केवल निजनन सी निकलता आ कौन से नमबर भी में आप देख रहें क्या बोला गया घ्ला को अप्सट नमबर से अपना का हम जाएगा देखते हैं क्रिच्ट नमबर वाइव सर नम्रन फाइव क्या कह चाहरह है क्वेस्टिन नमर फाइव आपके सामने क्वेस्टिन नमर फाइव यह कह रहा है कि निम्नलिखित सब्दों को एक तार्किक एवं अर्थ पूर्ण क्रम में विवस्तित किजिए ठीक है आपके सामने यह वर्ड्स दिये गए कुछ इनको एक मिनिंग्फुल ओर्डर में क्या कर करना है सजाना है टिकर जायए डॉक्टर स्वस्ति लाब इस्पताल घर बीमारी और तावड़ी की दुपान यही सारे वर्ड्स है तो सबसे पहले आप क्या दिख आप पहले क्या होगा बीमारी होगा ठीक है बीमारी होगा तो आप जाएए पहले तो आप Essa शाम में जाए आप तो अस्पताल में पहले डॉक्टर से मिलेंगे ठीक है उसके बाद क्या आना चाहिए एक आना चाहिए डॉक्टर से मिलने के बाद डॉक्टर आपको बताएगा उसके बाद आप कहा दवाई बताएगा तो आप क्या पर जाएगे दवाई के दुकान पर जाएगे ठीक है पास 3 1 कौन से मैं फॉलो कर रहा है पास 3 1 option नंबर डी में ही बस फॉलो कर रहा है यहीं से answer हो जाएगा ठीक है तो option number D क्या हो जाएगा answer हो जाएगा इतना ही से आप option में check कर सकते ही देखते है question number लुट को सिक्स क्वेस्टन नुमर सिक्स क्या क्या रहा है कि निम्न लिख्य दिए गए विकल्पोँ में से उस सब्द यूगं का चैन कीजिए जो आपस जो दो सब दिये के हैं उसी प्रकार से उनका relation मिलना चीए वही वाला अपना अंसर हो अब सहायक और श्मृति का मतलब ये दिमाग शहायक श्मृति वाला मतलब ये memory किसको बोलते हैं दिमाग सहाय के स्मेति वाला गर आप medicine लेते हैं दवाई लेते हैं तो आपकी दिमाग क्या होता है दिमाग क्यों होता है वो तीज होता है बढ़िया होता है ठीक है बढ़िया काम करते है वैसे आप यहां पर देखिए स्रोता भासन इनका कुछ relation नहीं है इस प्रकार से नाटक अभिन इसका कुछ भी नहीं है स्वार परिख्णach और संगीद इसका भी कुछ नहीं है उसतरीके से आप शामक और निद्रा, शामक क्या है एक निद्रा की दवाई है ठीक है एक टाइप का दवाई है शामक तो आप अगर शामक लेते हैं So demek लेते हैम स्रीग आपको क्या आएगा वीडियो को pause किजिए और इस पूरे figure में कितने triangles हैं यह आपको बताना है तो आप बताईए कि नीचे दी गई कि आकरिती में कितने थी भूजे आपके सामने यह figure है इसमें number of triangles हमें point करने है तो मैंने आपको एक concept बताया हुआ पिछले वाले वीडियो में पहले वाले वीडिय count करने है तो एक यहां पर हो गया 2 3 4 5 6 ऐसी हो गया तो इस type के triangle में क्या करते जो सबसे बड़ा number है उसका क्या करते है दो गुना कर देते है तो 6 गुना 2 करेंगे 12 जाएगा ठीक है इस type के figure में क्या होता है कि number of triangles count करने का यह ठीक है ठीक है दो गुना अपने कर दिया तो इ इस वाले figure में कितने होगे triangles 12 वैसी आप अब यह वाला part पकड़िए मैंने यहां से यह figure बस पकड़ा है ठीक है इस यह वाला figure अब आप वैसी यह वाला part पकड़िए यह जो बड़ा figure है 1 2 3 4 5 6 इसमें भी कितने हो जाएंगे 6 बड़ा number मिल जाए इसका आप दो गुना कर द आप जैसे ही आगे count करेंगे तो हमें कितना मिला है 12 12 अब आगे देख रहे है यहां से यह कंगे यह यह और बड़ा वाला ट्रेंगल, तो दो ट्रेंगल पर एक साइड से मिल रहे हैं, वैसी आप ऐसे देखेंगे इससाइड से, लिए श्याजी से भी, इससे भी आपको सेम स्धून हैं मिले गए, एक ट्रेंगल यह मिलेगा और एक लिए यह साइड से, कौन सा एक यहां से यह वाला ट्रेंगल बड़ा ट्रेंगल सबसे बड़ा यह एक यह ट्रेंगल दिखाई दे रहा है एक और टोटल कितने हो गए बारत 24 24 2248,29 ओर कहीं पर कुछ ट्रेंगली चीट रहा है मेरे इसाब से हमने सपों कर लिया तो option नमबर यह में अपने को क्या मिल ला है अपने और देखते हैं नेक्स क्वेस्टन नेक्स्ट क्वेस्टन क्वेस्टन नमर एट क्वेस्टन नमर एट क्या कह रहा है कि जिस प्रकार फैसला का समद सुनाना से है उसी प्रकार नियम का समद किससे होगा फैसला हम लोग क्या करते हैं सुनाते हैं फैसला क्या करते हैं सुनाते हैं तो वैसी आप क्या देखिए नि नियम को पेस्ट तो नहीं करते हैं, एक ये थोड़ा मिलता जुलता मिल रहा है, कर रियानवीत करते हैं, ये भी मानना नियम का सेम हो जाएगा, अनुपालन करना मानना, अगर option A को लेंगे आप तो option D अनुपालन करना मानना दोन एक ही हो जाता है, कर रियानवीत करते हैं, न तो उसको क्या करते हैं तो ऐसे यहां पे कर रहे हैं और रहे हुई można रहें क्या कुछ स्विए तो आपके सामने ये figure दिया हुआ है और इस figure आपके सामने कुछ words दिये गए और इन words का जो आपस में relation है इस relation को में वे ना रहे के तू बताना है ठीक है यही करना है तो आप इसको बहुत अच्छे से पढ़िए जैसे ये क्या दिया हुआ है ग्रामवासी गरीब व्यक्ति और पूरुस ठीक है क्या दिया हुआ है ग्रामवासी गरीब व्यक्ति और पूरुस तो आप क्या देख रहे हैं यहां से कि ग्रामवासी और गरीब के बीच क्या relation है कुछ ग्रामवासी जो होते है वो गरीब भी होते है और इस ग्रामवासी के साथ पूरुस का क्या relation है तो ग्रामवासी जो है उसमें मेल भी आती है और female भी आती है पूरुस भी आती है और स्रिया भी आती है तो ग्रामवासी के साथ क्या देख रहे हैं आप गरीब और पुरुस दोनों का कुछ ना कुछ relation है सम वाला कुछ ना कुछ मतलब यह गरामवासी हो गया इधर से गरीब ही हो गया और क्या हो गया यह जो गरामवासी है यह कुछ पूर भी हो गया चाहिधा है रियाक्ति जो होता है आप देख्या है क्या उसकते डहना लाए भी हो सकती है कुछ पुरुज भी हो सकते है और कुछ क्या हो सकती है महीं लाए भी हो सकती है ऐसा ही होगा तो अब आप क्या देख रहे हैं कि इन दोनों के बीच जो है श्रम वाला इन दोनों के बीच में कुछ ना कुछ तो कौन सा फिकर दिख रहा है थिनों में common कुछ न यह सी तो option नमर एक question number 10 क्या कह रहा है question number 10 यह कह रहा है यदि एंजल को बी ओ एक्ष एफम के रूप में लिखा जाता है तो सैवेज के लिए बनने वाले कोड में तीसरा अक्षर क्या होगा यही हमें बता है ठीक है क्या कह रहा है अग्यां अग्यां आप एंजल को एन कैसे लिख रहा है वी ओ एच ऐसे लिख रहा है ठीक है तो जब भी अल्फा वेट वाले प्लेसान आते हैं तो सबसे पहले क्या करते है मुझा क्लेस क्या होता है यह दर गल्फंसरी प्लेस प्लेसर आता है वो 15 प्लेस्ठी आता है एक्षब कर रहेऊं कि एकंइड है कि यह फिक स्वेंड क्या होता है यहां। सब्सक्रांद मैं क्या है एक क्या क्यान करिए कि यहां परुथा से dismantle 59 यह 10 सिए हाफ इसन क्या पढ़ रहे है। उड़ के लिए बनने वाले code में 30 अक्षर 30 अक्षर मतलब भी भी ठीक है तिसरा अक्षर क्या होगा यह यह में बताना है तो भी के लिए भी का place क्या होता है भी का place होता है 22 अगर 22 में आप एक add करेंगे तो आपको मिलेगा और 23 किसका होता है 23 होता है w का ठीक है कौन से option में है option number d में option number d अपना answer जिन भाईयों को alphabet का place बहुत अच्छे से जाद होगा tips पे होगा उनको यह लिखने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं पड़ेगी वह बहुत easily इस question को कर सकते हैं ठीक है तो सबसे पहले मैं यह चाहूँ में से 3 सबद किसी प्रकार से एक समान है और एक सब्द अशमान है ऑर समान सब्द का जएन करने है अब क क्या देखना कि अपगानिस्तान नेपाल इंड zwischen अपने को डीफरेंट दीक्ता है इसलिए क्यों कि ये जो है यू रोप में आता है ठीक है डेखते हैं क्वेस्टन क्वेस्टन कें रहे हैं है उस विकल्ब का चैन कीजिए जो तीसरी अक्षर सम्मूं से उसी प्रकार संबंदी थे जिस प्रकार दूसरा च्षर सम पहले अक्षर संबंदी थे अपके सामके यह जो वर्ट्स दियेके हैं इनका relation जिस प्रकार से है वही हमें इनका relation कैसे होगा यही हमें बताना है अब आप क्या कर रहा है F L Q B को कैसे लिख रहा है J I S U सबसे पहले क्या किजिए आप की alphabet का place लिख लिजे सबसे पहले क्या करना आपको alphabet का place लिखना है F 6 L का 12 Q 17 और B 22 इधर J का 10 I का 9 S 19 और U का 21 ऐसी है ठीक है अब इसके साथ आप comparison करेंगे तो क्या देख रहें कि 4 एड किया हुआ है 12 से 9 के साथ comparison करेंगे तो क्या देख रहे हैं कि आपके 3 घटाया हुए है फिर 17 से 19 के साथ comparison कर रहे हैं तो क्या देख रहे हैं कि 2 add किया हुए फिर अब 22 से 21 के साथ comparison कर रहे हैं तो क्या देख रहे हैं गटाया हुए मतलब क्या कर रहा है पहले चार जोड़ रहा है फिर तीन घटा रहा है फिर दो जोड़ रहा है फिर एक घटा रहा है वैसी आप यहाँ पर किजिए डी का क्या होता है डी होता है फोर प्लेस पे तो फोर प्लेस पे आता है तो 4 में आप 3 add करेंगे तो आपको क्या मिलेगा? 4 प्लेस पे आता है तो 4 में आप 4 add करेंगे तो 8 8 कीस का होता है? होता है H का ठीक है? मतलब H से start होगा फिर J, J का प्लेस क्या होता है? 10 होता है 10 होता है 10 में क्या करना है दूसरे वाले में आपको क्या कर रहा है 3 घटा रहा है 10 में से आप 3 घटाएंगे तो आपको क्या मिलेगा 7 और 7 का कौन सा होता है 7 पर होता है जी ठीक है यहाँ पर मिलेगा 7 और 7 पर क्या आता है जी नेक्स वाले में N, N का होता है 14 चौदा में से आपको क्या करना है तीसमें में क्या किया है दो एड किया है चौदा में आप दो एड करेंगे तो आपको मिलेगा सोला और सोला का प्रेस क्या है पी ठीक है उसके बाद आर आर का प्रेस होता है अठारा लास्ट वाले में क्या किया है एक घटा है अठारा में से आपको मिलेगा 17, 17 किसका प्रिस होता है, क्यों का होता है कौन सी option में दीख़ेरे हैं आपको A, G, P की option number B option number B answer होगा जिनको alphabet का place बहुत अच्छे से याद होगा उनको इतना time नहीं लगता वो बहुत easy tips पे कर ले तो उनको पेपर भी उठाने की जरूरत नहीं पड़ती हैं देखते हैं question number 13 question number 13 क्या करें निम्न लिखी चार समुखों में से पहला condition के आएगा तीनो में से स को स्ब्सक्राइब गारते है दूसरा condition की यह सब wine and मिलें दो एक जैसे और एक अपना अलग मिलेगा जो अलग मिलेगा वही answer हो जाए. चलिए तो इसमें चेकिजिए इस Geor पोले होता है वीसमी होता है गाल्राण पर पी होता है, सुलावे पे और की होता है, सत्रावे पे, इसमें चेक कीजिए, डी होता है, चौथे प्लेस पे, एच होता है, आठमे प्लेस पे, और बारा होता है, ए स्वरी, एल होता है, बारावे प्लेस पे, आप तीन ओप्सन चेक करेंगे, तो यहाँ पर क्या देख रहे है चार एड़ किया है, यहां पर भी वैसी चार एड़ किया गया है, वैसी आप यहां पर देख रहे हैं तो चार एड़ किया है, लेकिन यहां पर क्या एड़ किया है, यहां पर देख रहे हैं आप चार एड़ किया है, यहां पर भी चार एड़ किया गया है, तो यह option number A और option number C, दोनों क्या मिल लाएं एक जैसे मिल लेकी पैटर्न चार्चार यूज किये वाले और सान नमर भी डिफेंट मिलना तो अप्सान नमर भी अपना अंसर हो जाएगा देखते हैं नेक्स फ्लक पर है तो उपरी फ्लक पर कौन सी संख्या दिखाई देगी यही हमें बताना है ठीक है क्या करना है यही हमें बताना है अब आप क्या देख रहे हैं कि जैसे यह आप देखेंगे तीन के प्रिशन अगर नीचले फ लग पर है तो तीन का पोजिट में क्या होगा यहीं बताना है आपके सामने एक ही पास है एक ही पास ही करके तो अलग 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 कंडिशन को ड़सा आए अब इसमें आप क्या सकते हैं कि एक क्या है common है एक यहाँ पर भी क्या है common है यह one common number वाला question है अब आप क्या देख रहे हैं जैसे ही आप देखेंगे तो अब आप क्या किजिए कि dice को पहले एक को आमें सामने लाना है ठीक है तो dice को आप पहले इधर गुमा देजे जैसे ही आप dice को इधर गुमाएंगे तो 6 जो है 6 यहाँ पर पीछे चलाएगा ठीक है 6 यहाँ पर पीछे चलाएगा और क्या होगा तीन यहाँ पर आ जाएगा ठीक है उसके बाद फिर अब dice को ऐसे गुमा देंगे ठीक है dice को क्या करेंगे पहले हमने ऐसे गुमाए था अब आप डाइस का फिगर ऐसे दीखेगा तो अब क्या है एक यहां पे बीसा मैं एक यहां पर होता है कि जैसे आप देखते हैं तो यहां पर इसके तो पीछे वाला जैसे हमने घुमा आतो सब्सक्राइब करेंगे तो क्या मिलेगा यह दोनों क्या है common है उपर वाला पार्ट मिल जाएगा तो यानि पांस के अपोजिट में क्या मिल जाएगा त्री मिल जाएगा और यहां से यह वाला जो पार्ट है एक दूसरे के इसमें मिल जाएगा तो चार के अपोजिट में क्या मिल जाएगा शे मिल जाएगा आपको बतान पर कौन सी संख्या आएगी कि यही हमें बताने हैं आपके सामने पीछ नीचे एक स्रीज दी होगे और इस स्रीज में अगला नमब्र कौन सा हा आगब यही हमें बताने है है अब क्या देख रहा है से यहाँ से कि यहाँ पे पहुंचा है- Son यहां पे साथ add किया गया है फिर 18-29 कि पहुंचा हैłem met यह 19 add किया हमा है मतलब यह जो पहले वाला number यह पहले वाला number इसमें क्या ह中共 hadd if इसमें एड हो रहा है एक फिर सिक्शा एहां पर इसमें आप क्या देख रहे हैं कि 18 तो इसके पहले वाला नमबर एड़ कर रहा है तो यहां पर 18 एड़ करेंगे तो आपको क्या मिलेगा 47 कौन से आप्षिन में है आपको समझ में आई होगी देखते हैं क्वेशन नमबर 16 क्या क्या रहा है यदि नीते दी गई आक्रिती के दाय और दरपन रखा जाए तो बनने वाले सही दरपन प्रत्वीम का चैन कीजिए आपके सामने एक फिगर है और इसके राइट साइड में क्या रख रहा है मिरर रख रहा है एक दरपन रख रहा है और दर बाएं वाला फिगर है ठीक है जो बाएं वाला फिगर है किसमे कनवर्ट हो जाता है दाय में कनवर्ट हो जाता है वैसी दाय वाला जो फिगर है दाया वाला पार्ट वो किसमे कनवर्ट हो जाता है बाएं वाले पार्ट में कनवर्ट हो जाता है मतलब यह कि मालने जे आपक की तरफ तीर जा रहा है तो मिरर में जो इमेज बनेगा दाएं की तरफ जा रहा है अब ऐसे एक फिगर है इस तरीके से अब यह जो फिगर में बनेगा वो कैसे बनेगा इस तरीके से बनेगा ठीक है वैसे आप यहां पर देखिए लेकिन अब आप आप अप्शन को देखिए इसको देखते होई अब आप क्या देख रहें कि पहले ट्राइंगल है तो ट्राइप्र सीड था जा घृट Mmm सबसलीर आ जाएगा और यह वाला पार्ट यूवाला पार्ट यह यहाँ प्रहुत आप तो अब क्या देखें ट्राइंगल ड्यारेक्शन आप ट्रेंगल क्या है बाया पार्ट में थैंख है ड्य में दीक रहा है ऑपस hijos लेकिन option number d में आप क्या देख रहे है डिय बचओं सभाइड बाने तरफ दोसमें सुद्क क्या कर दिखे question No. 17 question No. 17 क्या क्या है निम्नलिकी 4 संख्याओं मैंसे 3 संख्या किसी प्रकार एक समान है और एक संख्या असमान है और समान अच्छर समूं का जयन करना है ठीक है आपके सामने यह 4 नम्बर्स दिये हुए और 4 मैंसे जैसे वह हैं ठीक है क्या न जारा रहा है, Q है, 7 का Q, Q है, sorry, 1331 ये किसका Q है, 11 का Q है, ठीक है, ये 297 ये किसका Q है, ये 13 का Q है, और ये 731, 731 में क्या है, कि ये 7 का Q, sorry, 731 को कैसे लिख सकते अपने Q के रूप में, तो 729 और प्लस 2, मतलब ये की 729 किसका Q है, वो 9 का है, प्लस 2, यही लिखा हुआ है, तो option number D क्या दिख रहे हैं, आपने को तोड़ा अलग दिख रहे हैं, तो option number D अंसर हो जाएगा, next question को देखते हैं, next question क्या कहा रहा है, question number 18, question number 18 आपके सामने है, question number 18 यह कह रहा है, कि किम ने लिखी, 4 अक्षर सभूह हो, मेंसे 3 अक्षर सभूह, किसी प्रकार से 1 समान है, और 1 असमान है, असमान अक्षर सभूह का, check करना है, जब भी इस थैप का question है, तो आपको क्या क्या हैं कि तीनी option check करना है, ठीक है तो आप क्या देख रहें कि Alphabet वाला question है तो अब से पहले Alphabet का नंबर लिखिए F आता है 6th place पे चट्थे स्थान पर N का होता है 14 A.M का होता है 13 और G का होता है 7, B का होता है 2, K का होता है 11, J का होता है 10, C का होता है 3, यही का होता है कि इस 6 से 7 में comparison कीजिए मतलब एक बढ़ा के लिख है यहाँ पर इन दोनों में comparison कर रहे हैं तो मतलब एक गटा के लिख है यहाँ पर आप देख रहे हैं तो क्या देख रहे हैं कि एक बढ़ा के लिख है यहाँ पर इन दोनों में क्या देख रहे हैं तो option number D यह answer हो जाएगा, लेकिन मैं आपको क्या कर रहा हूँ, cross से करके दिखा दे रहा हूँ, A का होता है 19, K का होता है 11, L का होता है 12, और B का होता है 22, ठीक है, यही होता है, अब आप क्या देख रहा है, 19 से कितना प्यार है, तीन बढ़ा के लिख रहा है, लेकिन सब में क्या लिख रहा था, एक एक बढ़ा के लिख रहा था, तो option number D क्या मैं इसलिए मैं हमेशा आपको कहता हूँ, कि जब भी इस टाइप एक question है, तो आप तीन ही option को check करेंगे, तो वही होगा कि तीनों में से तीनों एक जैसे मिलेंगे, या फिर दो एक जैसे मिलेंगे, जो अलग मिलेगा वही अपना answer हो जाता है, ठीक है, देखे question number 19, question number 19 क्या कर रहा है, question number 19 आपके सामने है, question number 19 यह कर plus मतलब minus और minus मतलब गुना, और गुना मतलब यह, यह जो है sign है, यह sign जो है, वो किसका है, वो divide का sign है, ठीक है, यह किसका है, divide का sign है, और divide मतलब क्या है, plus है, तो निम्न का संख्यात्मक मान क्या होगा, यही हमें बताना है, ठीक है, इसका मैंने तुछा सा टाइप करने में ये मिश्टिक हो गया है तो इसके लिए मैं छमाच आता हूँ देखते हैं question number 20 question number 20 क्या गया रहा है question number 20 question number 20 आपके सामने है कि एक वर्गकार कागा उसको मोडा गया और नीचे दर्साया गया है ठीक है तो इसे खुलने पर यह कैसा दिखाई देगा जही हमने बता आपके सामने क्या है एक total एफ़ोर size का यह paper है ठीक है उसको क्या कर रहा है कि दो बार मोड रहा है दो बार मोडने के बाद में इसीließ बार दिखाई देगा यही हमें बताना है अब आप क्या देख रहे हैं कि कागज को पहली बारे में क्या किया था ऐसे मोड़ दिया था लास्ट वाले टाइब में यहां से मोड़ा था तो आप यहां से कागज को खोलेंगे तो यह वाला एक ऐसा फिगर बनेगा यह वाला फिगर त तो इसर से कोलें तो क्या हो गा एक यह वाला जो है यहां में बनेगा और यहन पे हाँ बनेगा अधिक अभी और यहां प्रसाइब दू advisor त्यार हो गया तो आपको और च एवाला तो आप ऐसे कोलेंगे तोor father यहां पे ऐसे आएगा ठीक है यह तो यहां पे काटाई हुआ है यहां पे यह तो काटाई हुआ है अगर आप पूरा खोलेंगे इसको तो यह जो उपर है यहां पे यह ऐसे बनेगा और यह जो है ऐसे बनेगा तो यह पूरा फिगर आपको ऐसे दिखता हुआ ना जार आएग कौन से है option number A में ठीक है अब आप option को देखके ignore मतलब यह कैसे करते हैं eliminate कैसे करते हैं आप यह इस वाले पार्ट को जैसे ही पकड़ते हैं तो क्या देख रहे हैं कि यह जो बिंदू वाला पाइट है यह जो क्या देख रहा है यहां से अगर पूरा मैंने यह क्या किया कि आपको बहुत अच्छे से explain करके समझा दिया कि इस तरीके से खुलने के बाद बनता है